नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Cricinformer में। तो इंडिया वर्सेज ऑस्ट्रेलिया का जो कल मैच खेला जाने वाला है नागपुर में, उसके लिए रोहित शर्मा का प्रेस, प्रेस कॉन्फ्रेंस हुआ था। उसमें रोहित शर्मा ने कई बड़े खुलासे किए हैं, वही अपने इस वीडियो में हम देखेंगे। अगर हम बात करें जो सबसे बड़ा खुलासा और जो सबके जहन में जो बात समाई हुई है वो ये कि प्लेइंग इलेवन में गिल खेलेंगे, सूर्य कुमार यादव खेलेंगे या केएल राहुल खेलेंगे। तो कल के प्रेस कॉन्फ्रेंस से ये तो क्लियर हो गया है कि प्लेइंग इलेवन में केएल राहुल के ऊपर कोई डाउट नहीं है। केएल राहुल प्लेइंग इलेवन में जरूर खेलते हुए दिखेंगे, या तो वो मिडिल ऑर्डर में बैटिंग करेंगे या तो ओपनिंग बल्लेबाजी करेंगे। वहीं रोहित शर्मा ने आज के प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी अभी कोई जिज्ञासा शांत नहीं किया है। उन्होंने कहा है कि गिल बहुत ही शानदार खिलाड़ी हैं, जिस हिसाब से पिछले तीन चार मंथ बीते हैं उसमें भारत की तरफ से सबसे शानदार किसी बल्लेबाज ने बल्लेबाजी की है तो वह शुभमन गिल ने की है। वहीं सूर्य कुमार यादव के ऊपर बोला रोहित शर्मा ने कि वो भी काफी बेहतरीन प्लेयर हैं, जिस हिसाब से sweep shot, reverse sweep shot, orthodox batting करके वो हमें मिडिल ऑर्डर में देंगे तो वो अलग स्कोप जोड़ेंगे मिडिल ऑर्डर में। वहीं शुभमन गिल के बारे में बोला कि शुभमन गिल का फॉर्म उनके साथ है और वो जबरदस्त हालिया प्रदर्शन कर रहे हैं, लेकिन उन्होंने कहा कि आपको ये देखने के लिए कल सुबह नौ बजे का इंतजार करना होगा कि कौन हमारे प्लेइंग इलेवन में शामिल होता है। तो रोहित शर्मा ने प्लेइंग इलेवन के ऊपर कोई भी वो नहीं किया, कोई भी चीजें नहीं खोली कि शुभमन गिल को वो प्रायोरिटी देंगे या सूर्य कुमार यादव को। उन्होंने दोनों, दोनों ही खिलाड़ियों की प्रशंसा की, दोनों के लिए ये कहा कि आपको कल सुबह नौ बजे का इंतजार करना होगा कि कौन हमारे प्लेइंग इलेवन में खेल रहा है, क्योंकि हम पिच कंडीशन को एसेस करने के बाद हॉर्सेस फॉर कोर्सेस के लिए जाएंगे। और यही सभी प्लेयरों से कह दिया गया है कि आपको ये नहीं सोचना है कि आपका जगह परमानेंट है, हम लोग हर एक पिच कंडीशन को एसेस करेंगे, then horses for courses select करेंगे कि कौन सा खिलाड़ी किस पिच पर कितना कारगर हो सकता है। तो ये तो रही शुभमन गिल और सूर्य कुमार यादव के बारे में क्या बोला रोहित शर्मा ने। वहीं जो दूसरा बात, बड़ी बात बोली रोहित शर्मा ने, वो बोला पिच कंडीशन के बारे में। काफी ज्यादा क्लेम किया जा रहा है ऑस्ट्रेलियन मीडिया द्वारा कि ये डॉक्टर्ड पिच है, इसको काफी घुमाया गया है, इसको काफी बदला गया है, इसमें बहुत ज्यादा टर्न मिलने वाला है। उस पर रोहित शर्मा ने बोला कि हम पिच इन सभी विवादों में नहीं पड़ना चाहते हैं, हम लोग अपना काम करना जानते हैं कि जो बेसिक्स हैं उसको फॉलो करें, अपने खेल पे ध्यान दें, अच्छा खेल खेलने की कोशिश करें। पिच कैसा बिहेव करेगी वो उस दिन ही पता चल पाएगा, क्या उस दिन कैसी हरकत कर रही है पिच, ये बाहरी नॉइज है, उसको इग्नोर करके चलना चाहिए। और दोनों ही तरफ से बाईस क्वालिटी प्लेयर आपको पांच दिनों का टेस्ट खेलते हुए दिखेंगे और बाईसों खिलाड़ियों के लिए पिच मैटर नहीं करती है, उनको अपने बेसिक्स पे ध्यान देना होता है, उनको अपना वर्क करना होता है। जो बेसिक्स हैं, जैसे आप कैसे प्रैक्टिस कर रहे हो, नेट में क्या कर रहे हो, क्या नहीं कर रहे हो, आपको अपना कैसा शॉट सिलेक्शन करना है, कैसे काउंटर पंच करना है, कैसे प्रेशर बनाना है, किस हिसाब से आप स्कोरिंग करना चाहते हो, इन सभी चीज पे बैटर ध्यान देता है और वही वो करने का अक्सर प्रयास करता है। और यही हम लोग कन्वे भी करते हैं मैसेज ड्रेसिंग रूम में कि आपको जाकर ये सोचना है कि कैसे आप अधिक से अधिक तरीके से स्कोर कर सकते हो। तो ये जो दूसरी बड़ी बात ये रोहित शर्मा ने कही। वहीं स्पिनरों पे जो एक संशय बना हुआ है कि कौन से तीन क्वालिटी स्पिनर भारतीय टीम के प्लेइंग इलेवन में भाग लेंगे, तो उस पे भी रोहित शर्मा ने दिलचस्प बयान दिया है। रोहित शर्मा ने बोला है कि हमारे पास चारों क्वालिटी स्पिनर है, किसी के क्वालिटी में कोई कमी नहीं है और ये सौभाग्य की बात है कि इस महत्वपूर्ण श्रृंखला के लिए हमारे पास चारों क्वालिटी स्पिनर उपलब्ध हैं। उन्होंने कहा कि अगर आप देखो कि रविंद्र जडेजा, आर अश्विन काफी दिनों से ऑपरेट करते आ रहे हैं भारतीय टीम के लिए और कंसिस्टेंटली परफॉर्म कर रहे हैं। वहीं अगर हम बात करें अक्षर पटेल की, तो जो इंग्लैंड का दौरा हुआ था भारत का, वहां अक्षर पटेल ने सैंतीस विकेट लेकर गए थे और वो विकेट काफी बड़े, मतलब सैंतीस विकेट आम बात नहीं होती किसी स्पिनर को लेना। और उन्होंने जब रविंद्र जडेजा नहीं खेला था तब उन्होंने काफी अच्छे तरीके से उस कमी को भरे थे और काफी बेहतरीन परफॉर्मेंस दिया था। वहीं कुलदीप यादव के बारे में रोहित शर्मा ने बोला कि कुलदीप ने बांग्लादेश के खिलाफ हाल ही फिलहाल जो पिछला टेस्ट उन्होंने खेला वहां पे पांच विकेट लेकर गए, वो भी क्वालिटी देते हैं, वेरिएशन लाते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि हमारे जो तीन स्पिनर हैं, रविंद्र जडेजा, अश्विन और अक्षर पटेल, ये तीनों ऑलराउंडर्स भी हैं, बैटिंग करके भी देते हैं, प्लस उनके जो कुलदीप यादव हैं वो भी बैटिंग कर सकते हैं। तो चारों स्पिनर बैट्समैन बैटिंग करके भी उपयोगिता अपनी साबित कर सकते हैं और ये अच्छा रहता है टीम कॉम्बिनेशन के लिए कि अगर आपके पास ऐसे खिलाड़ी हों जो डुअल रोल अदा कर सकें और हमारे स्पिनर चारों के चारों डुअल रोल अदा करने में काफी अच्छा आ, मतलब काफी अच्छे हैं। और डुअल रोल हाल फिलहाल में अगर आप कुलदीप की बैटिंग देखो तो उन्होंने बांग्लादेश के खिलाफ 40 प्लस स्कोर किया था और हमें अच्छे पोजीशन पे पहुंचाया था। वहीं अक्षर पटेल की भी उन्होंने काफी तारीफ की, लेकिन ये खुलासा नहीं किया कि प्लेइंग इलेवन में कौन शामिल होगा, वो कुलदीप यादव को प्रीफर करेंगे या अक्षर पटेल को, वेरिएशन के साथ जाएंगे कुलदीप यादव के या अक्षर पटेल के जो रिसेंट परफॉर्मेंस है काफी इंप्रेसिव है उसके साथ वो जुड़ेंगे। तो ये खुलासा रोहित शर्मा ने इस पे इस पर नहीं किया। वहीं अगर हम बात करें तो जो चौथी महत्वपूर्ण बिंदु रोहित शर्मा ने डिस्कस किया वो था कि testcricket का पॉपुलैरिटी में इंक्रीज होना, क्योंकि अगर हम बात करें नागपुर टेस्ट की तो वहां पे चालीस हजार टिकट बिक चुके हैं, पूरी सीट फुल है और इस पर उन्होंने काफी खुशी जाहिर की। रोहित शर्मा ने कहा कि ये testcricket के ब्रांडिंग के लिए काफी ही महत्वपूर्ण है, चालीस हजार टिकट बिकना testcricket में काफी अच्छी बात है, वो भी पहले दिन। ये हमें काफी खुशी प्रदान करती है और हमें एज ए प्लेयर मोटिवेट करता है कि testcricket भी लोग पहले दिन से देखने आए हैं, इसमें भी उतनी ही रुचि रखें जितना ओडीआई और टी ट्वेंटी cricket में रखते हैं।
और उन्होंने ये भी कहा कि नागपुर cricket से काफ़ी खास लगाव है उनका, उनका यहाँ पे जन्म भी हुआ है और यहाँ पे अच्छा माहौल भी है, वातावरण भी यहाँ पे अच्छा है, यहाँ का ड्रेसिंग रूम अच्छा है। testcricket में खासकर आप ये ज़रूर ध्यान देते हो कि ड्रेसिंग रूम कैसा है, डाइनिंग रूम कैसा है, जो जहाँ पे आप आराम करने जाते हो वो चीज़ें कैसी हैं, क्योंकि आपको आठ दिन यहाँ पे बिताने होते हैं, पाँच दिन का खेल खेलना होता है, दो दिन पहले कैंप लगता है, टोटल सात से आठ दिन आपको बिताने होते हैं। तो आपको चेंजिंग रूम, ड्रेसिंग रूम, ये सबों का काफ़ी मतलब महत्वपूर्ण योगदान होता है कि आप हमेशा रिफ्रेश महसूस करते रहें। तो ये चंद बातें जो अपने प्रेस वार्ता में रोहित शर्मा ने शेयर किया है और अब सभी कुछ को अभी तक उन्होंने गुप्त ही रखा है। भारतीय प्लेइंग इलेवन पे भी जमकर कुछ बात नहीं की, न स्पिनरों का खुलासा किया कि तीन महत्वपूर्ण स्पिनर कौन से होंगे, न उन्होंने ये भी खुलासा किया कि शुभमन गिल या सूर्यकुमार यादव दोनों में से कौन खेलते हुए दिख, दिख, दिखेंगे, और सब कुछ उन्होंने गुप्त रखा। उन्होंने कहा कि आप सब कुछ प्लेइंग इलेवन के बारे में आपको कल सुबह नौ बजे ही पता चल पाएगा, क्योंकि हम लोग पिच को एसेस करेंगे, फिर हॉर्सेस फॉर कोर्सेस सेलेक्ट करेंगे। तो ये महत्वपूर्ण बिंदु थे जो रोहित शर्मा ने अपने प्रेस वार्ता में डिस्कस किया। आज के अपने इस रिपोर्ट में बस इतना ही। आप सभी लोग अपना कोविड से ध्यान रखें, सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।